चलिए टॉर्क कैलकुलेशन पर एक अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। सपोज ये आपके पास कोई भी एक आर्बिट्रेरी शेप का बॉडी है और इस बॉडी के ऊपर चार फोर्सेस लग रहे हैं जिनका magnitude as well as direction आपको ऑलरेडी यहाँ पर मेंशन है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि फोर्स F1 जो कि 20 न्यूटन का है और जिस पॉइंट पर लग रहा है उस पॉइंट का डिस्टेंस यहाँ से 4 मीटर दिया हुआ है। फोर्स F2 5 Newton लग रहा है और इसका डिस्टेंस पॉइंट ओ से 3 मीटर है और 10 न्यूटन का फोर्स जो कि F3 है, जो कि यहाँ से कितने डिस्टेंस पे लग रहा है 2 मीटर, और एक 4 न्यूटन का फोर्स जो कि यहाँ से कितने डिस्टेंस पे लग रहा है 1 मीटर। चार फोर्सेस अलग-अलग डायरेक्शंस में लग रहे हैं, पॉइंट ओ से उनका डिस्टेंस भी आपको गिवन है। क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है find the total torque about the point O, मतलब इस गिवन पॉइंट ओ के अबाउट ये बताएँ कि इस बॉडी के ऊपर नेट टॉर्क क्या होगा। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका ये है कि हम क्या करें कि इंडिविजुअली हर फोर्स का टॉर्क कैलकुलेट कर लें और फिर बाद में उन सब का क्या कर दें, समेशन कर दें। चलिए हम वैसा ही करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं F1 के टॉर्क की। तो हम कैलकुलेट करने जा रहे हैं torque of F1 about the point O. तो जरा ध्यान से देख रहे हैं, जो F1 force है उस फोर्स का लाइन ऑफ एक्शन क्या पॉइंट ओ से ही पास हो रहा है। अगर किसी भी गिवन फोर्स का line of action point O से ही पास हो जाए तो पता है उस फोर्स का टॉर्क क्या होगा, उस फोर्स का टॉर्क होगा जीरो। क्योंकि जब हम टॉर्क लिखते हैं तो क्या लिखते थे, torque R perpendicular into F, लेकिन परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या हो गया, जीरो। या फिर आप इस चीज को ऐसे भी देख सकते हैं कि इस समय आर वेक्टर, ये हुआ आपका आर वेक्टर और ये हुआ फोर्स वेक्टर। आर वेक्टर और फोर्स वेक्टर एक दूसरे के पैरेलल हैं। पैरेलल होने का मतलब थीटा, मतलब आर और एफ वेक्टर के बीच का जो एंगल है वो क्या हुआ, जीरो डिग्री। और हम ये जानते हैं कि फोर्स का मैग्नीट्यूड क्या होता था, आर एफ साइन थीटा। तो अगर थीटा जीरो डिग्री है तो इस गिवन फोर्स का टॉर्क क्या आएगा, जीरो। तो यहां से हमें समझ में आ गया कि अगर थीटा की वैल्यू जीरो या फिर 180 डिग्री होगी, 180 डिग्री मतलब अगर ये फोर्स ऐसे भी लग रहा होता तो भी पॉइंट ओ के अबाउट इस गिवन फोर्स का टॉर्क जीरो आता। मतलब हमेशा याद रखना आज के बाद, अगर किसी भी गिवन फोर्स का लाइन ऑफ एक्शन उसी पॉइंट से पास हो जिस पॉइंट के अबाउट हमें टॉर्क कैलकुलेट करना है, तो हम ये कह सकते हैं कि उस फोर्स का टॉर्क उस पॉइंट के अबाउट हमेशा जीरो ही आएगा। तो यहां पर हम कह पा रहे हैं कि F1 का टॉर्क पॉइंट ओ के अबाउट क्या हो गया, सीधे सीधे जीरो।
अब हम बात करते हैं फोर्स F2 की, मतलब now we are going to calculate the torque of F2 about the point O। तो ध्यान से देखें, ये है आपके लिए आर वेक्टर और ये फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा है। तो हम ये जानते हैं कि फोर्स का कौन सा कंपोनेंट टॉर्क के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा जो कि आर के परपेंडिकुलर है। तो हम यहाँ पे इस फोर्स का वो कंपोनेंट निकाल सकते हैं जो कि परपेंडिकुलर होगा, जिसको हमने बोला F2 perpendicular. तो बताएं परपेंडिकुलर कंपोनेंट क्या आएगा, cos 53 और sin 53। sin 53 तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं 5 sin 53 और sin 53 का वैल्यू 4 बाई फाइव, तो यहां से परपेंडिकुलर कंपोनेंट आ गया हमारा कितना, 4। तो हम अगर F2 का टॉर्क लिखेंगे तो ध्यान से लिखना 4 मल्टीप्लाइड बाय आर, और आर की वैल्यू इस समय क्या है, 3, तो हम यहां पर बोल सकते हैं 4 इंटू थ्री, तो ये कितना हो गया 12। डायरेक्शन की बात कर लेते हैं, तो जरा ध्यान से देखें, ये है आपका आर वेक्टर और ये है आपका फोर्स वेक्टर। तो आप क्या करेंगे, आर वेक्टर के डायरेक्शन में अपनी फिंगर को रखेंगे और एफ वेक्टर के डायरेक्शन में फिंगर्स को कर्ल करेंगे। तो ध्यान से देखें, थंब इस समय किस डायरेक्शन में पॉइंटेड है, आउटवर्ड डायरेक्शन में। तो आउटवर्ड डायरेक्शन क्या हुआ, प्लस के कैप और माइनस के कैप, प्लस के कैप। तो हम ये बोल सकते हैं जो टॉर्क है वो आया आपका यहां से 12 के कैप। अब बात करते हैं F3 force की। तो जरा ध्यान से देखें, F3 force ये लग रहा है, ये है आपका आर वेक्टर। तो ध्यान से देखें, अब मैं यहां पर F3 के दो कंपोनेंट कर सकता हूं। F3 का एक कंपोनेंट जो आर के अलोंग आएगा वो कितना आएगा, cos 37, और F3 का वो कंपोनेंट जो आर के परपेंडिकुलर है, तो जरा ध्यान से देखें 10 sin 37। तो ये हुआ F3 का परपेंडिकुलर कंपोनेंट। तो F3 के परपेंडिकुलर कंपोनेंट की वैल्यू आएगी कितनी, 10 sin 37। Sin 37 की वैल्यू क्या होती है, six by, sorry, sin 37 की वैल्यू थ्री बाय फाइव। तो यहां से ये वैल्यू आई आपकी कितना, 6। तो 6 perpendicular component multiplied by R. तो जरा ध्यान से देखें, अगर मैं टॉर्क लिखूं F2 का, सॉरी F3 का पॉइंट ओ के अबाउट, तो मैं क्या लिखूंगा यहां पर, 6 multiplied by 2, this is what 12। अगर डायरेक्शन देखा जाए, क्या देखा जाए, डायरेक्शन, तो जरा ध्यान से देखना, ये है आपका आर वेक्टर और फोर्स वेक्टर ऊपर के डायरेक्शन में है। तो आर वेक्टर के डायरेक्शन में हमने राइट हैंड की फिंगर्स को पॉइंटेड किया, क्रॉस एफ, फोर्स वेक्टर ऊपर है, तो अब ऐसे तो हम अपने राइट हैंड को कर्ल नहीं कर पाएंगे, तो हमने इस तरीके से टर्न किया, R cross F, R cross F कहाँ आ रहा है, इनवर्ड डायरेक्शन। इनवर्ड डायरेक्शन का मतलब क्या हुआ, प्लस के कैप और माइनस के कैप, माइनस के कैप। तो हम यहाँ पे ये बोल सकते हैं ये वैल्यू क्या आ गई, माइनस के के कैप। अब आते हैं torque of F four about a point O.
अगर हम फोर्स F4 को देखें तो वो तो ऑलरेडी R के ही परपेंडिकुलर है, तो यहाँ पर तो हमें कंपोनेंट करने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि फोर्स वेक्टर और आर वेक्टर के बीच का एंगल ही ऑलरेडी 90 डिग्री है। तो यहाँ पर हम टॉर्क का अगर मैग्नीट्यूड लिखना चाहेंगे तो टॉर्क का मैग्नीट्यूड 4 इंटू वन, तो यहाँ पर ये तो हो गया मैग्नीट्यूड। और अगर डायरेक्शन की बात करें, किसकी डायरेक्शन की, तो ध्यान से देखना F4 इस डायरेक्शन में है और आर वेक्टर ऊपर है, तो आर वेक्टर के डायरेक्शन में राइट हैंड की फिंगर को पॉइंटेड करेंगे, आर क्रॉस एफ कहाँ आ रहा है, आउटवर्ड डायरेक्शन। आउटवर्ड डायरेक्शन का मतलब क्या हुआ, प्लस के कैप और माइनस के कैप, प्लस के के कैप। तो इस तरीके से हमने इंडिविजुअली सभी फोर्सेस का टॉर्क कैलकुलेट किया और साथ ही साथ आर क्रॉस एफ में राइट हैंड थंब रूल की हेल्प से उनका डायरेक्शन भी निकाल लिया। डायरेक्शन आप एक और मेथड से निकाल सकते हैं। आप ये देखें कि इस गिवन पॉइंट ओ के अबाउट ये जो फोर्स वेक्टर है, ये फोर्स वेक्टर इस आर वेक्टर को किस सेंस में रोटेट करने की टेंडेंसी रखता है। जैसे कि यहां पर F2 ऐसे लग रहा था, तो आप ध्यान से देखें अगर ये आपका आर वेक्टर है तो फोर्स का परपेंडिकुलर कंपोनेंट इस तरीके से आ रहा है, तो फोर्स का परपेंडिकुलर कंपोनेंट इसे एंटी क्लॉकवाइज सेंस में रोटेट करेगा। एंटी क्लॉकवाइज सेंस का मतलब आउटवर्ड और क्लॉकवाइज सेंस का मतलब इनवर्ड। तो इंडिविजुअली आप फोर्स का डायरेक्शन ऐसे भी निकाल सकते थे कि किसी भी गिवन फोर्स की टेंडेंसी उस आर वेक्टर को किस डायरेक्शन में रोटेट करने की है। अगर एंटी क्लॉकवाइज आएगा तो हमेशा के कैप होगा और क्लॉकवाइज आएगा तो माइनस के कैप। तो यहां से अगर हम नेट टॉर्क कैलकुलेट करें अबाउट अ पॉइंट ओ, तो अगर आप इन सब का समेशन करेंगे तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो आपकी यहां से वैल्यू निकल के आती है फोर के कैप। यूनिट की बात करें तो यूनिट क्या होगी, न्यूटन मीटर। आप एक बात हमेशा याद रखिएगा, जैसे कि आपने देखा कि यहाँ पे फोर्स जो F1 है उस F1 force का line of action point O से ही पास हो रहा था, तो इसीलिए हमने डायरेक्टली बोल दिया कि F1 का टॉर्क पॉइंट O के अबाउट क्या हुआ, जीरो हुआ। तो this is the general approach. अगर किसी भी गिवन बॉडी पे बहुत सारे फोर्सेस लग रहे हैं और हमसे किसी भी पॉइंट के अबाउट टॉर्क पूछा जाए तो इंडिविजुअली हम हर फोर्स का टॉर्क कैलकुलेट करेंगे और साथ ही साथ उसमें डायरेक्शन भी ऐड करेंगे और फिर उसके बाद हम हर टॉर्क का क्या कर देंगे, समेशन। जैसा कि हमने यहाँ पे इंडिविजुअली F1, F2, F3 and F4 का टॉर्क कैलकुलेट किया और उसके बाद उन सब का समेशन कर दिया।
चलिए टॉर्क कैलकुलेशन पर एक अगला प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। ये हमारे पास एक रॉड है, इसका मास m और लेंथ आपको L दिया हुआ है। इस रॉड के ऊपर जो भी फोर्सेस लग रहे हैं ये ऑलरेडी यहाँ पर रिप्रेजेंट किए गए हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हॉरिजॉन्टल सरफेस से लगने वाला नॉर्मल फोर्स, फ्रिक्शन फोर्स, उसी तरीके से वर्टिकल वॉल से लगने वाला नॉर्मल फोर्स और फ्रिक्शन फोर्स, और साथ ही साथ mg force भी लग रहा है जो कि इस समय रॉड के सेंटर ऑफ मास पर एक्ट हो रहा है। ये सब कुछ ऑलरेडी मेंशन है, मतलब ये फोर्सेस का जो पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन है वो इस क्वेश्चन में आपको मेंशन किया गया है। और हमसे पूछा जा रहा है कि हमें इन सभी फोर्सेस का टॉर्क फाइंड करना है किस पॉइंट के अबाउट, ओ पॉइंट के अबाउट। आप वीडियो को तीन से चार मिनट के लिए पॉज करके इस क्वेश्चन को ट्राई कर सकते हैं। होपफुली आप वीडियो को पॉज कर रहे हैं और क्वेश्चंस को अपनी तरफ से ट्राई कर रहे हैं। चलिए अब हम देखते हैं इसका सॉल्यूशन। तो मैं जानता हूं कि जब भी मुझे नेट टॉर्क कैलकुलेट करना है किसी भी पॉइंट के अबाउट, तो मैं क्या करूंगा कि इंडिविजुअली हर फोर्स का टॉर्क कैलकुलेट करता जाऊंगा और फिर उन सभी का क्या कर दूंगा, समेशन कर दूंगा। चलिए देखते हैं। अगर मैं F1 की बात करूं तो ध्यान से देखिएगा, जो F1 force का लाइन ऑफ एक्शन है वो ऑलरेडी पॉइंट ओ से पास हो रहा है। मतलब अगर F1 का मैं लाइन ऑफ एक्शन देखूं तो वो पॉइंट ओ से अगर पास हो रहा है तो ये हम जानते हैं कि F1 force का टॉर्क क्या होगा, जीरो। तो जरा ध्यान से देखें, हम यहां लिख सकते हैं the torque of F1 about a point O will be equal to zero. इसी तरीके से अगर मैं F2 force को देखूं तो F2 जो फोर्स लग रहा है उसका भी line of action point O से ही पास हो रहा है। तो हम यहां पर ये बोल सकते हैं कि F2 का टॉर्क जो है पॉइंट ओ के अबाउट वो भी जीरो होगा। ऐसा हम क्यों बोल पा रहे हैं? क्योंकि ये हम देख चुके हैं जब भी किसी भी गिवन फोर्स का लाइन ऑफ एक्शन उसी पॉइंट से पास हो जिस पॉइंट के अबाउट हम टॉर्क कैलकुलेट करना चाहते हैं, तो उस फोर्स का टॉर्क उस पॉइंट के अबाउट क्या होता है, जीरो। चलिए अब हम बात करते हैं N1 की। N1 force इस तरीके से लग रहा है। अगर आपको टॉर्क कैलकुलेट करना है तो यहां आपको ये डिस्टेंस पता होना चाहिए और ये आपको समझ में आ रहा है, अगर ये N1 का लाइन ऑफ एक्शन है तो ये इस गिवन फोर्स के लिए मोमेंट आर्म है। अगर हमें ये डिस्टेंस पता चल जाए तो हम N1 का टॉर्क कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ध्यान से देखिएगा, रॉड की लेंथ L है और ये एंगल थीटा दिया हुआ है, राइट एंगल ट्रायंगल है, तो आप समझ पा रहे होंगे ये जो लेंथ है ये लेंथ क्या होगा, L cos theta. और अगर ये वाली आप लेंथ मेजर करना चाहेंगे तो ये वाली लेंथ आपकी क्या होगी, L sine theta.
तो जरा ध्यान से देखें, अगर हमें N1 का टॉर्क लिखना है तो मोमेंट आर्म की लेंथ कितनी आई, L cos theta और N1। तो जरा ध्यान से देखें, N1 का टॉर्क पॉइंट O के अबाउट मैं क्या लिख सकता हूं, length of moment arm is L cos theta multiplied by N1। This is the magnitude. अगर हमें डायरेक्शन फाइंड करना है तो डायरेक्शन हम फाइंड कर सकते हैं with the help of right hand thumb rule. तो आप अगर ध्यान से देखें, पॉइंट O के अबाउट ये आर वेक्टर है और ये फोर्स वेक्टर है, तो आर क्रॉस एफ, तो राइट हैंड के फिंगर्स को आर के डायरेक्शन में पॉइंटेड करेंगे और फोर्स के डायरेक्शन में कर्ल करेंगे। तो जरा ध्यान से देखें, आर क्रॉस एफ, इस समय थंब आउटवर्ड डायरेक्शन में पॉइंटेड है। आउटवर्ड डायरेक्शन में पॉइंटेड होने का मतलब हम यहाँ पर बोल सकते हैं कि जो N1 का टॉर्क है वो किस डायरेक्शन में है, के कैप डायरेक्शन में। अब आते हैं हम torque of N2 about a point O. N2, N2 force ये रहा, ये रहा फोर्स का लाइन ऑफ एक्शन। अगर हमें पॉइंट O के अबाउट टॉर्क कैलकुलेट करना है तो हम यहां पर अगर ध्यान से देखें तो L sin theta जो है वो इस गिवन फोर्स का मोमेंट आर्म है। तो मैं यहां पे बोल सकता हूं कि जो N2 का टॉर्क होगा वो क्या होगा, L sin theta, this is the length of a moment arm multiplied by N2। तो ध्यान से देखें यहां पर N2 का टॉर्क लिखेंगे L sin theta into N2। Direction की बात करें तो अगर हम N2 की जब बात कर रहे हैं तो आप देखेंगे तो R vector इस समय इस डायरेक्शन में पॉइंटेड है, ये है R vector और ये है आपका फोर्स वेक्टर। तो R vector, R cross F, जब आप राइट हैंड की फिंगर्स को कर्ल करते हैं R cross F, तो थंब इस समय इनवर्ड डायरेक्शन में पॉइंटेड है, और अगर इनवर्ड डायरेक्शन में पॉइंटेड है तो हम ये कह सकते हैं ये डायरेक्शन क्या हुआ, माइनस ऑफ के कैप। अभी तक हमारे पास चार फोर्सेस का टॉर्क आ चुका है, अब बचा सिर्फ एक फोर्स। तो जरा ध्यान से देखें कि mg का जो पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन है वो ऑलरेडी क्वेश्चन में ये मेंशन किया गया था कि mg जो फोर्स है वो रॉड के सेंटर ऑफ मास पे लग रहा है। तो हम ये कह सकते हैं इस पॉइंट के अबाउट अगर हमें टॉर्क कैलकुलेट करना है तो देखिए ये है mg का line of action. Torque calculate करने के लिए हमें मोमेंट आर्म चाहिए, और मोमेंट आर्म क्या होगा, ये वाला डिस्टेंस। अब ये डिस्टेंस कैसे कैलकुलेट करें, अगर हमारे पास ये डिस्टेंस आ गया तो हम mg का टॉर्क कैलकुलेट कर पाएंगे। तो जरा ध्यान से देखें, आप ये जानते हैं कि अगर ये रॉड का सेंटर ऑफ मास है और रॉड की टोटल लेंथ L है तो ये वाली लेंथ कितनी होगी, L by two.
और ये एंगल कितना है, थीटा। तो अगर ये लेंथ एल बाई टू है और ये एंगल थीटा है तो आप ये बताएं ये जो लेंथ है, ये लेंथ, ये कितना हुआ, L by two cos theta. Total length L cos theta, ये वाला length L by two cos theta. तो अगर हमें ये लेंथ कैलकुलेट करना है तो बताएं क्या लिखेंगे, L cos theta minus L by two cos theta. तो यहां से ये वैल्यू हमारे पास कितनी आती है, L by two cos theta. तो अब हम ये कह सकते हैं कि अगर mg का टॉर्क कैलकुलेट करना है तो मोमेंट आर्म का लेंथ है L by two cos theta into M G। तो ध्यान से देखें, अब हम लिखने जा रहे हैं यहां पे torque of mg about a point O। तो mg का अगर हम टॉर्क लिखेंगे तो मोमेंट आर्म का लेंथ क्या है, L by two cos theta multiplied by M G। तो ये तो आ गया टॉर्क का मैग्नीट्यूड। अगर हम डायरेक्शन की बात करें तो डायरेक्शन कैसे देखेंगे, इस समय आर वेक्टर आपका ये है, फोर्स का लाइन ऑफ एक्शन ये है। राइट हैंड की फिंगर्स को आर के डायरेक्शन में पॉइंटेड करें और एफ के डायरेक्शन में कर्ल करें, R cross F, R cross F. Thumb इस समय कहां पॉइंटेड है, इनवर्ड डायरेक्शन में। अगर थंब इनवर्ड डायरेक्शन में पॉइंटेड है तो हम ये कह सकते हैं कि टॉर्क है माइनस ऑफ के कैप। तो अभी हमारे पास इंडिविजुअली सभी फोर्सेस का टॉर्क आ चुका है। अगर हम नेट टॉर्क कैलकुलेट करना चाहते हैं, क्या कैलकुलेट करना चाहते हैं, net torque about a point O, तो क्या कर सकते हैं, इन सभी टॉर्क का समेशन। तो जरा ध्यान से देखें ये एक्सप्रेशन क्या बनेगा आपका, L cos theta into N one minus of L sine theta into N two minus of L by two cos theta into M G, और डायरेक्शन देखें तो के कैप। सभी का टॉर्क का समेशन लिखा हुआ है यहां पर। तो यहां से हमने नेट टॉर्क पॉइंट ओ के अबाउट कैलकुलेट कर लिया है। चलिए अब एक one of the most important result देखते हैं। ये आपके सामने एक स्टेटमेंट लिखा हुआ है, जरा इस स्टेटमेंट को पढ़ें क्या लिखा हुआ है। The torque of gravitational force in uniform gravitational field can be calculated by assuming the whole mass to be concentrated at the center of mass of a body. क्या मतलब है इस स्टेटमेंट का? इसका मतलब है कि जब भी हमें ग्रेविटेशनल फोर्स का टॉर्क कैलकुलेट करना है तो हम ये एज्यूम कर सकते हैं कि पूरे का पूरा मास बॉडी के सेंटर ऑफ मास पर कॉन्सेंट्रेटेड है।
अभी हम इस स्टेटमेंट को पहले प्रूफ करेंगे और यहाँ से जो रिजल्ट आएगा उसे एज अ स्टैंडर्ड रिजल्ट हम आगे के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में यूज करने वाले हैं। जरा ध्यान से देखें, सपोज हमारे पास ये कोई भी एक रिजिड बॉडी है और हम ये जानते हैं कि रिजिड बॉडी जो है वो large number of small particles का कलेक्शन है। और सपोज हमसे पूछा जाए कि ये बताएं कि यहाँ पर कोई पॉइंट ओ है, उस पॉइंट ओ के अबाउट ग्रेविटेशनल फोर्स का टॉर्क क्या होगा। तो हम ये जानते हैं कि हर एक स्मॉल पार्टिकल का अपना खुद का मास होगा, तो हर इंडिविजुअल पार्टिकल पर ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा होगा और with respect to the point O her individual particle का पोजीशन वेक्टर भी अलग-अलग होगा। तो अगर हमें नेट टॉर्क कैलकुलेट करना है अपने जनरल अप्रोच से, तो हम क्या कहेंगे कि इंडिविजुअली हर पार्टिकल पर पॉइंट ओ के अबाउट हम टॉर्क कैलकुलेट करें और फिर उसका क्या कर दें, समेशन कर दें। तो जैसे कि ध्यान से देखिएगा, मान लीजिए मैंने यहां पर एक स्मॉल पार्टिकल कंसिडर किया और इस स्मॉल पार्टिकल का मास है m1 और इस पार्टिकल का position vector with respect to the point O जो है वो है सपोज r1 vector. इस पार्टिकल पर जो फोर्स लगेगा वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगेगा, ग्रेविटेशनल फोर्स, और उस ग्रेविटेशनल फोर्स की वैल्यू क्या होगी, m1 into जी। अब मैं आपसे पूछूं कि ये बताएं कि पॉइंट ओ के अबाउट इस फोर्स का टॉर्क क्या है, तो क्या लिखेंगे आप? ध्यान से देखें, पॉइंट ओ के अबाउट अगर मैं टॉर्क लिखने जा रहा हूं तो टॉर्क की वैल्यू लिखूंगा R1 cross m1 G vector. Similarly यहां पर ऐसे ही बहुत सारे पार्टिकल होंगे। मान लीजिए यहां पर मैंने कोई एक और पार्टिकल कंसिडर किया, उसका मास है m2 और उस पर जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो m2g है और पोजीशन वेक्टर है सपोज उसका r2, तो उस पर टॉर्क जो लगेगा उसकी वैल्यू हम क्या लिखेंगे, r2 vector cross m2 into g vector. तो इसी तरीके से हम हर इंडिविजुअल पार्टिकल का पॉइंट ओ के अबाउट टॉर्क कैलकुलेट करते जाएं और फिर उन सभी का समेशन कर दें। तो सपोज ये rigid body n number of small particle से मिलकर के बनी हुई है, तो इंडिविजुअली अगर हम सभी का टॉर्क लिखते जाएंगे तो ये आपके सामने कुछ इस तरीके से समेशन बन जाएगा, cross R N into M N into G vector. यहां पे आप एक चीज देख पा रहे हैं कि जो जी टर्म है वो सभी एक्सप्रेशन में कॉमन आ रहा है और मास एक स्केलर क्वांटिटी है, तो इस स्केलर क्वांटिटी को क्या करते हैं हम R1 से, मतलब जो इनके गिवन पोजीशन वेक्टर्स हैं उनसे मल्टीप्लाई कर देते हैं और जी को बाहर कॉमन लिख लेते हैं। जरा ध्यान से देखना मैं क्या करने जा रहा हूं। मैं आपको यहां पे बोल रहा हूं कि यहां पर हम इसी एक्सप्रेशन को ऐसे भी लिख सकते हैं, m1 R1 plus m2 R2 plus M N R N vector cross G vector. अब जरा ध्यान से देखिएगा, ये हमारे सामने जो एक्सप्रेशन बना, इस एक्सप्रेशन को अगर मैं टोटल मास से डिवाइड कर दूं और साथ ही साथ टोटल मास से मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या एक्सप्रेशन में मुझे देखने को मिलेगा। जरा देखिएगा मैंने क्या कहा, इस एक्सप्रेशन को मैं ऐसे लिख सकता हूं, the summation of M I R I vector where I varies from 1 to N. इस एक्सप्रेशन को टोटल मास से मैंने डिवाइड किया और साथ ही साथ टोटल मास से मैंने मल्टीप्लाई कर दिया क्रॉस जी वेक्टर। जरा आप ध्यान से देखिएगा, मैंने एक्सप्रेशन में कुछ नहीं किया है, एम से डिवाइड किया है और एम से मल्टीप्लाई किया है। ऐसा क्यों किया अभी आपको समझ में आ जाएगा। इस एक्सप्रेशन को आप ध्यान से देखें, ये क्या लिखा हुआ है, M one R one plus M two R two plus M three R three so on divided by the total mass. ये टर्म ऐसा लग रहा है कि पहले भी हम कभी देख चुके हैं। बिल्कुल सही बात, सेंटर ऑफ मास में this is what, this is the position vector of centre of mass. तो इस एक्सप्रेशन को ध्यान से देखिएगा, मैं किस तरीके से लिख सकता हूं। This is the position vector, तो position vector of centre of mass cross M G vector. This is the net torque about a point O. तो यहां से हमें क्या रिजल्ट मिला? यहां से रिजल्ट ये मिला कि अगर मुझे ग्रेविटेशनल फोर्स का टॉर्क कैलकुलेट करना है किसी भी गिवन पॉइंट के अबाउट, तो rather than to calculate the torque of each and every individual particle, हम आज के बाद ये मान सकते हैं कि पूरा का पूरा जो मास है वो बॉडी के सेंटर ऑफ मास पर कॉन्सेंट्रेटेड है। मतलब हमेशा आज के बाद याद रखना कि यूनिफॉर्म ग्रेविटेशनल फील्ड में जब भी हम ग्रेविटेशनल फोर्स का टॉर्क कैलकुलेट करेंगे तो पूरे मास को सेंटर ऑफ मास पर रख करके उसका टॉर्क कैलकुलेट कर पाएंगे। चलिए अभी जो हमने स्टेटमेंट पढ़ा और उसका प्रूफ किया उसी पर एक प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। ये हमारे पास एक सेमी सर्कुलर डिस्क है जिसका मास m और रेडियस आपको r दिया हुआ है। हमसे पूछा जा रहा है कि ग्रेविटेशनल फोर्स का टॉर्क कैलकुलेट करना है किस पॉइंट के अबाउट, अबाउट द पॉइंट O। तो हम यहां पर क्या करें, अगर हमें ग्रेविटेशनल फोर्स का टॉर्क कैलकुलेट करना है तो हम अभी ग्रेविटेशनल फोर्स को डायरेक्टली बॉडी के सेंटर ऑफ मास पर लगा सकते हैं। एक सेमी सर्कुलर डिस्क का सेंटर ऑफ मास इसके ज्योमेट्रिकल सेंटर से कितनी दूरी पर होता है, ये हम पढ़ चुके हैं सेंटर ऑफ मास चैप्टर में। बताइए कितना होता है ये डिस्टेंस? बिल्कुल सही, ये डिस्टेंस होगा आपका four R by three pi.
तो हम यहाँ पर डायरेक्टली फोर्स कितना लगा सकते हैं, mg। तो पॉइंट ओ के अबाउट टॉर्क कैलकुलेट करना है, तो ये है हमारे लिए मोमेंट आर्म और ये है फोर्स। तो हम यहाँ पर ये वैल्यू क्या लिख सकते हैं, जरा ध्यान से देखिएगा, four R by three pi multiplied by M G. ये तो मैग्नीट्यूड आ गया। और अगर हमें डायरेक्शन फाइंड करना है तो डायरेक्शन कैसे निकालें, आर वेक्टर, आर वेक्टर इस समय इस डायरेक्शन में पॉइंटेड है और ये है फोर्स वेक्टर, तो R cross F, R cross F, thumb किस डायरेक्शन में पॉइंटेड, इनवर्ड डायरेक्शन में, तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि जो टॉर्क है उसका वैल्यू ये आया। तो हमेशा याद रखिएगा, आज के बाद जब भी हमें ग्रेविटेशनल फोर्स का टॉर्क कैलकुलेट करना होगा तो हम सीधे ही पूरे के पूरे mg को बॉडी के सेंटर ऑफ मास पर लगा करके कैलकुलेट करेंगे। चलिए अब एक और इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट देखते हैं, पढ़ें जल्दी से स्टेटमेंट क्या लिखा हुआ है। If the net force on a system of particles और a rigid body is zero, then net torque of all the forces acting on a rigid body is same about every point in a space. क्या मतलब है इस स्टेटमेंट का? इसका मतलब ये हुआ कि अगर किसी भी गिवन बॉडी के ऊपर नेट फोर्स जीरो है तो हम स्पेस में किसी भी पॉइंट के अबाउट टॉर्क कैलकुलेट कर लें, हर पॉइंट के अबाउट टॉर्क की वैल्यू सेम आएगी। मतलब अगर नेट फोर्स जीरो हुआ तो टॉर्क इस बात पर डिपेंड ही नहीं करेगा आप किस पॉइंट के अबाउट कैलकुलेट कर रहे हैं, क्योंकि किसी भी पॉइंट के अबाउट टॉर्क की वैल्यू निकालेंगे तो वो सेम आनी चाहिए। चलिए इस स्टेटमेंट को प्रूफ करते हैं। मान लीजिए कि आपके पास ये कोई एक रिजिड बॉडी है और उस रिजिड बॉडी पे बहुत सारे फोर्सेस लग रहे हैं। मान लीजिए this force F one, F two and so on, मतलब एन नंबर ऑफ फोर्सेस जो कि किसी भी रिजिड बॉडी पे लग रहे हैं। हम यहाँ पे एक जनरल प्रूफ करने जा रहे हैं। अब मान लीजिए मैंने यहाँ कोई एक पॉइंट कंसिडर किया, पॉइंट ओ, और मैं आपसे कहूँ कि ये बताएँ कि पॉइंट ओ के अबाउट नेट टॉर्क क्या होगा। तो जरा ध्यान से देखिएगा, अगर हम पॉइंट ओ के अबाउट नेट टॉर्क लिखना चाहते हैं तो हम ये कहेंगे कि जिस पॉइंट पर फोर्स F1 लग रहा है उसका सपोज पोजीशन वेक्टर है R1 वेक्टर। सिमिलरली जिस पॉइंट पे फोर्स F2 लग रहा है उसका पोजीशन वेक्टर है R2 वेक्टर। और इसी तरीके से पॉइंट ओ के अबाउट हमें हर इंडिविजुअल फोर्स के पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन का पोजीशन वेक्टर पता है, तो हम क्या टॉर्क की वैल्यू लिखेंगे। देखें, torque about a point O लिखने जा रहा हूं, मैं वैल्यू लिखूँगा R one cross F one vector plus R two cross F two vector and so on.
ठीक, अब जरा ध्यान से देखिएगा, सपोज मैं अपना पॉइंट चेंज कर दूं, मतलब मैं अब टॉर्क पॉइंट ओ के अबाउट कैलकुलेट ना करके स्पेस में कोई और पॉइंट कंसिडर करता हूं। मान लीजिए यहां पे मैंने एक पॉइंट कंसिडर किया ओ डैश, और अब हम पॉइंट ओ डैश के अबाउट फिर से नेट टॉर्क कैलकुलेट करते हैं। हमें प्रूफ ये करना है कि चाहे हम टॉर्क पॉइंट ओ के अबाउट कैलकुलेट करें या फिर चाहे हम टॉर्क पॉइंट ओ डैश के अबाउट कैलकुलेट करें, दोनों ही पॉइंट के अबाउट टॉर्क की वैल्यू सेम आनी चाहिए। तो हम ये जानते हैं कि जैसे ही हमने अपना पॉइंट चेंज किया तो उस गिवन फोर्स का पोजीशन वेक्टर भी चेंज हो जाएगा। तो अगर ओ डैश के रिस्पेक्ट में मैं बात करूं तो मान लेते हैं कि ओ डैश के रिस्पेक्ट में F1 का जो पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन है उसका पोजीशन वेक्टर है आर वन डैश वेक्टर। इसी तरीके से बोल सकते हैं कि F2 जो है उसका जो पोजीशन वेक्टर होगा वो पोजीशन वेक्टर कितना है, R two dash vector and so on. तो जरा एक बात बताएं, अगर मुझे ओ डैश के अबाउट टॉर्क लिखना है, किसके अबाउट, ओ डैश के अबाउट, तो फर्क बस इतना आएगा जहां पर आर वन आ रहा है वहां आर वन डैश आ जाएगा, जहां are to आ रहा है वहां पे are to dash आ जाएगा। तो जरा ध्यान से देखिएगा, एक्सप्रेशन क्या लिखूंगा, R one dash vector cross F one vector plus R two dash vector cross F two vector plus so on. और ये लास्ट टर्म जो होगा वो होगा आपका R N dash cross F N vector. तो यहां से हमारे पास ओ डैश के अबाउट भी टॉर्क की वैल्यू आ गई। अब जरा ध्यान से देखिएगा, मैं यहां पर ये एक वेक्टर बनाता हूं और इस वेक्टर को मैंने बोला R O dash O vector. जिस पॉइंट पर फोर्स एफ वन लग रहा है उसे पॉइंट ए बोला। तो अगर आप triangle O dash A O consider करें, ध्यान से देखिएगा, ओ डैश ए ओ, तो इस गिवन ट्रायंगल में मैं क्या लिख सकता हूं, आर वन डैश वेक्टर, क्या लिख रहा हूं जरा ध्यान से देखिएगा, R one dash vector is equal to O dash O vector R plus R one vector with the help of triangle law of vector addition. O dash A O एक ट्रायंगल है जिसमें आर वन डैश वेक्टर जो है वो यहां पर इस वेक्टर और इस वेक्टर का क्या है, रिजल्टेंट है। तो ये आपको समझ में आ रहा होगा, जिस तरीके से आपने आर वन डैश वेक्टर को लिखा है, सिमिलरली आप उसी तरीके से are to dash vector की वैल्यू को भी लिख सकते हैं। वो क्या लिखेंगे, R O dash O vector plus R two vector.
तो अब क्या करें कि हमारे पास जो ओ डैश के अबाउट टॉर्क है ना, उसमें जो भी R one dash R two dash vectors लिखे हुए हैं उन सभी की वैल्यू यहां से सब्सटीट्यूट कर दें। तो ध्यान से देखिएगा, अगर ये मैं वैल्यू सब्सटीट्यूट करता हूं तो अब आपके पास रिजल्ट क्या बनेगा। आर वन डैश की वैल्यू मैं सब्सटीट्यूट करने जा रहा हूं, तो ये बना आपके पास R one O dash O vector plus R one vector cross F one vector. Similarly R two dash की वैल्यू अगर पुट करें तो वो आपके सामने एक्सप्रेशन बनेगा cross F two vector plus so on. इसी तरीके से हम हर जगह आर डैश वेक्टर की value in terms of O dash O vector और रिस्पेक्टिव पोजीशन वेक्टर के टर्म्स में लिखते जाएंगे। अब जरा देखते हैं, इस एक्सप्रेशन को ओपन करते हैं। अगर आप इस एक्सप्रेशन को ओपन करेंगे तो ध्यान से देखिएगा, ये एक्सप्रेशन क्या बनेगा आपका, R O dash O vector cross F one vector plus F one का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो R one cross F one vector. Similarly यहां पर जब आप एफ टू का इस एक्सप्रेशन में मल्टीप्लाई करेंगे तो O dash O vector cross F two vector plus R two vector cross F two vector plus so on. तो आप उन टर्म्स को देखें जहां पर ओ डैश ओ वाला पोजीशन वेक्टर फोर्स वेक्टर से मल्टीप्लाई किया गया, this one, this one, इसी तरीके से होगा। तो आप यहां पर इसी एक्सप्रेशन में ध्यान से देखिएगा, मैं इस एक्सप्रेशन को ऐसे भी लिख सकता हूं, इसको कॉमन लेकर के क्रॉस एफ वन एफ टू को अगर मैं ऐड करता जाऊंगा तो मैं इसे लिख सकता हूं the summation of F I from I varies from one to N. पहला टर्म ये बना, प्लस दूसरा टर्म जो आपका बनेगा वो ध्यान से देखें R one cross F one, R two cross F two, तो दूसरे टर्म को आप इस तरीके से लिख सकते हैं the summation of R I cross F I where I varies from one to N. ये टर्म आया हमारे पास torque about a point O dash. अब ध्यान से देखना, आपको क्या बोला गया था, the net force on a system of particle is zero. मतलब कि इस समय यहां पर जितने भी फोर्सेस लग रहे हैं उनका नेट वेक्टर समेशन जीरो होना चाहिए। मतलब कि ये सिचुएशन हमें ऑलरेडी गिवन है, the net summation of all the forces is equal to zero. ये सिचुएशन हमें क्वेश्चन में ऑलरेडी क्या है, गिवन है।
तो अगर आप यहाँ पर पहले वाले टर्म को देखें तो पहले वाले टर्म में ये देख रहे हैं, ये क्या है, समेशन ऑफ नेट फोर्सेस। तो summation of net forces already क्या है, जीरो, मतलब ये वाला टर्म तो जीरो हो गया। हमारे पास बचा क्या, ये वाला टर्म। और ध्यान से देखें ये जो टर्म है और ये जो टर्म लिखा हुआ था टॉर्क अबाउट अ ओ, ये भी तो R one cross F one, R two cross F two था ना, उसी तरीके से ये भी क्या R one cross F one plus R two cross F two. तो यहाँ से आपने क्या देखा कि चाहे आप पॉइंट ओ के अबाउट टॉर्क कैलकुलेट करें या फिर आप ओ डैश पॉइंट के अबाउट टॉर्क कैलकुलेट करें, दोनों ही पॉइंट्स के अबाउट टॉर्क का जो वैल्यू है वो वैल्यू क्या आ रहा है, सेम आ रहा है। तो ये अभी हमने प्रूव किया, लेकिन इस स्टेटमेंट को एज अ स्टैंडर्ड रिजल्ट हम आगे की प्रॉब्लम्स में यूज करेंगे। हमेशा याद रखिएगा कि जब भी किसी भी बॉडी पर नेट फोर्स जीरो है, क्या जीरो है, नेट फोर्स जीरो है, तो स्पेस में किसी भी पॉइंट के अबाउट हमेशा टॉर्क की वैल्यू सेम आएगी। मतलब टॉर्क इस बात पर डिपेंड नहीं करता कि आप किस पॉइंट के अबाउट कैलकुलेट कर रहे हैं। चलिए एक प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। ये आपके पास एक कोई रिजिड बॉडी दिया हुआ है और उस रिजिड बॉडी पर लगने वाले फोर्सेस को रिप्रेजेंट किया गया है। जैसा कि हम देख पा रहे हैं कि पॉइंट ए पे लगने वाला फोर्स 5 न्यूटन, पॉइंट बी पे लगने वाला फोर्स 3 न्यूटन और पॉइंट सी पे लगने वाला फोर्स 2 न्यूटन। और इन पॉइंट्स के बीच का सेपरेशन भी आपको ऑलरेडी मेंशन है। क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, find the torque about A, B and C point. अब ध्यान से इस क्वेश्चन को अगर आप देखें, मैं आपसे पूछूं कि इस गिवन बॉडी के ऊपर नेट फोर्स क्या है, तो देखें नेट फोर्स कितना आ रहा है, जीरो, क्योंकि राइटवर्ड डायरेक्शन में फोर्स कितना है 5 न्यूटन और लेफ्टवर्ड डायरेक्शन में लगने वाला भी टोटल फोर्स कितना है 3 प्लस 2 5 न्यूटन। तो अभी हमने थोड़ी देर पहले एक स्टेटमेंट पढ़ा था और प्रूफ भी किया है कि अगर किसी भी बॉडी पर नेट फोर्स जीरो होता है तो टॉर्क इस बात से इंडिपेंडेंट होता है कि आप किस पॉइंट के अबाउट कैलकुलेट कर रहे हैं। मतलब यहाँ ये बात तय है कि चाहे मैं पॉइंट ए के अबाउट टॉर्क कैलकुलेट करूँ या फिर पॉइंट बी और सी के अबाउट टॉर्क कैलकुलेट करूँ, हर पॉइंट के अबाउट टॉर्क की वैल्यू सेम आने वाली है, क्योंकि हमें ये बात समझ आ चुकी है कि इस गिवन रिजिड बॉडी के ऊपर नेट फोर्स इस समय क्या है, जीरो। चलिए एक बार इस न्यूमेरिकल को सॉल्व करके देख भी लेते हैं कि सेम आ रही है या फिर नहीं आ रही। तो बात करते हैं पॉइंट ए के अबाउट। पॉइंट ए के अबाउट अगर हमें टॉर्क कैलकुलेट करना है तो ध्यान से देखिएगा, जो 5 न्यूटन वाला फोर्स है उस फोर्स का टॉर्क तो क्या हो जाएगा, जीरो। अगर हम बात करें 3 न्यूटन वाले फोर्स की, तो पॉइंट ए के अबाउट ये है आपका आर वेक्टर जो इस समय डाउनवर्ड डायरेक्शन में पॉइंटेड है और फोर्स कहाँ है, इस डायरेक्शन में। तो ध्यान से देखिएगा, R vector R cross F, R cross F direction कहाँ आ रहा है, इनवर्ड। सिमिलरली अगर आप 2 न्यूटन वाले की बात करेंगे तो 2 न्यूटन के लिए भी आर वेक्टर डाउनवर्ड डायरेक्शन में पॉइंटेड है और फोर्स लेफ्टवर्ड डायरेक्शन में, तो आर क्रॉस एफ अभी भी कहाँ आ रहा है, इनवर्ड। मतलब एक बात तो समझ आ गई कि पॉइंट ए के अबाउट 3 न्यूटन और 2 न्यूटन वाले फोर्सेस का टॉर्क सेम डायरेक्शन में आएगा। तो जरा वैल्यू लिखते हैं, बताइए 3 न्यूटन वाले के लिए मोमेंट आर्म कितना है, 3। तो हम यहां पे वैल्यू क्या लिखेंगे, 3 इंटू थ्री प्लस, हम बात करते हैं 2 न्यूटन, इसके लिए मोमेंट आर्म कितना है, 5, तो ये वैल्यू कितना आएगा आपके लिए, 5 मल्टीप्लाइड बाय 2। डायरेक्शन की बात करें तो डायरेक्शन क्या है, माइनस के, के कैप। तो ये वैल्यू कितना आया, 9 प्लस 10, तो ये वैल्यू हम लिख सकते हैं minus of nineteen K cap, sorry nineteen K cap newton metre. ये है पॉइंट ए के अबाउट टॉर्क। अब मैं आपसे कहूं कि नहीं, पॉइंट ए के अबाउट नहीं, पॉइंट बी के अबाउट टॉर्क बताएं। वैसे तो हमें पता है कि रिजल्ट सेम आने वाला है, लेकिन फिर भी एक बार कैलकुलेट करके चेक करते हैं। पॉइंट बी के अबाउट जब हम टॉर्क कैलकुलेट करेंगे तो आप देख पा रहे हैं कि जो 3 न्यूटन वाला फोर्स है उसका टॉर्क क्या हो गया, जीरो। अगर हम 5 न्यूटन वाले की बात करें तो ध्यान से देखिएगा, इस समय पॉइंट बी के अबाउट आर वेक्टर जब आप देखेंगे तो आर वेक्टर अपवर्ड डायरेक्शन में पॉइंटेड है आर, और फोर्स वेक्टर इस डायरेक्शन में है, तो R cross F, R cross F inward direction. उसी तरीके से अगर आप 2 न्यूटन वाले की बात करें तो 2 न्यूटन के लिए जो आर वेक्टर है वो आर वेक्टर डाउनवर्ड डायरेक्शन में पॉइंटेड है, तो आर क्रॉस एफ इनवर्ड, मतलब पॉइंट बी के अबाउट 5 न्यूटन और 2 न्यूटन का टॉर्क सेम डायरेक्शन में आ रहा है। ध्यान से देखना, फोर्सेस जरूर अपोजिट डायरेक्शन में है, लेकिन पॉइंट बी के अबाउट टॉर्क का डायरेक्शन सेम है, क्योंकि ऐसे देख सकते हैं कि पॉइंट बी के अबाउट ये जो फोर्स है वो इस गिवन वेक्टर को किस सेंस में रोटेट करने की टेंडेंसी रखता है, क्लॉकवाइज सेंस। उसी तरीके से जो फोर्स ये 2 न्यूटन पीछे लग रहा है वो इसे किस सेंस में रोटेट करने की टेंडेंसी रखता है, दिस इज आल्सो क्लॉकवाइज। तो टेंडेंसी अगर सेम है, क्लॉकवाइज का मतलब इनवर्ड, तो हम ये कह सकते हैं कि पॉइंट बी के अबाउट इन दोनों फोर्सेस का टॉर्क क्या होगा, ऐड हो जाएगा, क्योंकि दोनों का डायरेक्शन सेम है। चला पॉइंट बी के अबाउट टॉर्क देखते हैं कितना आ रहा है इसका, मोमेंटम कितना है, three, three into five plus two newton वाले की बात करें, डायरेक्शन सेम है तो प्लस करने जा रहे हैं हम, टू इंटू टू, माइनस के कैप। ध्यान से देखना, 15 प्लस 4, तो ये वैल्यू आपके पास क्या आती है, इस वैल्यू का आप लिख सकते हैं माइनस के 19 के कैप न्यूटन मीटर। सिमिलरली इसी तरीके से आप पॉइंट सी के अबाउट खुद से कैलकुलेट करके चेक कर सकते हैं। गारंटी है इस बात की कि पॉइंट ए, पॉइंट बी और पॉइंट सी तीनों के अबाउट टॉर्क की वैल्यू माइनस के 19 के कैप ही आने वाली है। आपने एक बात और ऑब्जर्व करी, ये जनरल कंफ्यूजन रहता है, लोगों को लगता है कि अगर बॉडी पर नेट फोर्स जीरो है तो नेट टॉर्क भी जीरो हुआ, क्योंकि वो मैथमेटिकल फॉर्मूले से देखते हैं। वो कहते हैं कि यार टॉर्क बराबर होता है आर क्रॉस एफ, तो अगर फोर्स जीरो है तो टॉर्क भी जीरो होगा। लेकिन ये स्टेटमेंट सही है गलत है? गलत है। जैसा कि आपने यहां पे देखा कि बॉडी पर नेट फोर्स तो जीरो है लेकिन नेट टॉर्क जीरो नहीं आ रहा। बस खास बात यह है कि जब भी नेट फोर्स जीरो होता है तो स्पेस में हर एक पॉइंट के अबाउट टॉर्क का वैल्यू सेम आता है।